आज इस वीडियो में हम tally Prime में calculator के बारे में देखेंगे कि किस तरह से हम tally Prime में calculator का यूज़ कर सकते हैं, calculator के द्वारा कैलकुलेशन के साथ साथ और भी बहुत कुछ काम कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो में। तो जस्ट हम यहाँ पर टैली अपना ओपन कर लिए। अब यहाँ पर जस्ट हम calculator ऑप्शन का यूज़ कैसे करेंगे, तो सबसे पहले हम यहाँ पर वाउचर में आते हैं। यहाँ पर देखिए हम वाउचर में गए, ठीक है। अब यहाँ देखिए कहीं भी calculator शो नहीं कर रहा है, ठीक है। calculator हमको लाने के लिए जस्ट हमको शॉर्टकट यूज करना पड़ेगा, कंट्रोल प्लस एन, ठीक है। जस्ट कीबोर्ड से आपको कंट्रोल प्लस एन करेंगे तो यहाँ पर देखिए हमारे पास ये calculator ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। अब इसके द्वारा आप क्या कर सकते हैं, पूरा कैलकुलेशन कर सकते हैं। जस्ट आप प्लस कर सकते हैं, माइनस कर सकते हैं, इंटू कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। पूरा काम आप कर सकते हैं। इसके अलावा और भी काम कर सकते हैं जो कि हम आगे अभी देखेंगे, ठीक है। तो जैसे हम यहाँ पास calculator ओपन कर लिए, अब यहाँ पास calculator में मान चलिए अगर हम किसी आ, किसी नंबर को हमको जोड़ना है, ठीक है। जैसे हम यहाँ पास ले लेते हैं जैसे 2000, ठीक है, 2000 प्लस और 3000 फिर प्लस 5000, ये हम तीन नंबर यहाँ पास दे दिए और जस्ट नंबर हमको टाइप करने के बाद जस्ट हमको इंटर करना है। तो देखिए यहाँ पास क्या हुआ, तीनों नंबर को जोड़ के बता दिया कि यहाँ पास कितना हुआ, टोटल टेन थाउजेंड हो चुका। उसी तरह जस्ट हमको यहाँ पास माइनस करना है, तो जैसे मान के चलिए हम यहाँ पास डाल दिए फाइव थाउजेंड डाल दिए और माइनस और टू थाउजेंड डाल दिए, ठीक है। जस्ट एंटर करेंगे तो यहाँ पास देखिए माइनस करके बता दिया कितना हुआ इसका, थ्री थाउजेंड यहाँ पास हुआ। उसी तरह जस्ट हमको यहाँ पास इंटू करना होगा, जैसे हम यहाँ पास थ्री हंड्रेड किए और इंटू का साइन लगाना, तो उसके लिए जो कीबोर्ड में स्टार का जो साइन है, ठीक है, उसको हमको प्रेस करना है। देखिए यहाँ पास हम इंटू कर दिए और जैसे टू किए फिर इंटर करेंगे तो देखिए यहाँ पास ये इंटू करके बता दिया कि यहाँ पास कितना हुआ, सिक्स हंड्रेड हुआ। उसी तरह जस्ट डिवाइड करना है, जैसे हम यहाँ पास फाइव हंड्रेड किए, अब इसको हमको टू से डिवाइड करना है, तो जो कीबोर्ड में स्लैश का साइन है उसको हमको यूज करना है। स्लैश करेंगे और जिस भी नंबर से आपको डिवाइड करना, जैसे हमको टू से डिवाइड करना है, इंटर करेंगे तो देखिए यहाँ पास टू फिफ्टी बता दिया, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पास क्या कर सकते हैं, प्लस माइनस इंटू डिवाइड आप कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जैसे हम यहाँ पास ये calculator पे काम किए, वापस हमको वाउचर सेलेक्ट करना है, ठीक है। जब यहाँ देखिए calculator जब हम सेलेक्ट किए तो यहाँ calculator शो कर रहा है, ठीक है, calculator एक्टिव है, लेकिन यहाँ वाउचर क्या हो गया, एक्टिव नहीं है। वापस हमको वाउचर को एक्टिवेट करना है, वाउचर में जाना है, तो जस्ट आप माउस से क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पास क्या हो गया, वाउचर आ चुका और calculator यहाँ पास देखिए जो एक्टिवेट एक्टिवेट था ये ऑफ हो चुका। वापस आपको calculator को एक्टिवेट करना तो वापस आप calculator पे क्लिक करेंगे तो calculator यहाँ पास क्या हो जाएगा, ये एक्टिवेट हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए जैसे हमारे पास ये अमाउंट, जैसे यहाँ पास 250 अमाउंट निकला हुआ है, ठीक है, जो हम calculator में ये जो डिवाइड करके लाए हैं 250 अमाउंट निकला हुआ है।
अब इस अमाउंट में हमको वापस जोड़ना है कुछ नंबर को, ठीक है। तो उसके लिए जस्ट आपको कीबोर्ड से बैक स्पेस बटन यूज करना होगा। अभी देखिए कर्सर हमारे पास ये नीचे है, ठीक है, तो कीबोर्ड से just back space button use करना होगा। तो वापस आपका देखिए कर्सर हमारा क्या है, यहाँ पास आ गया है। अब जस्ट हमको क्या राइट साइड लाना होगा कर्सर को, तो इसके लिए कीबोर्ड से जो एंड बटन है ई एन डी, उसको आपको प्रेस करना होगा। तो देखिए जस्ट यहाँ पास आ गया 250 के बाद। अब जैसे जिस भी नंबर को आपको प्लस करना होगा, माइनस करना होगा, डिवाइड करना होगा, वो आप कर सकते हैं। तो जैसे हम प्लस का साइन लगा दिए, अब जैसे 300 नंबर उसमें हमको जोड़ना है, एंटर करेंगे तो देखिए यहाँ पास ये नंबर जुड़ गया और यहाँ पास इसका रिजल्ट शो कर दिया, ठीक है। वापस हमको वाउचर में जाना है यहाँ पास, तो जस्ट हम यहाँ पास स्केप बटन या यहाँ पास जो कीबोर्ड में स्केप बटन है ई एस सी, उससे आप क्या कर सकते हैं, वाउचर को सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर सिलेक्ट भी क्लिक करके माउस से भी सिलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ जैसे हम कुछ एंट्री कर लेते हैं, जैसे एंटर करते हैं और जैसे यहाँ पास हम कुछ एंट्री, जैसे यहाँ पास इंटरेस्ट पे, ठीक है। अब यहाँ पर जैसे हमको इंटरेस्ट पे, जैसे मान के चलिए कि हमारे पास जो इंटरेस्ट हमको किसी को पेड करना है, वन मंथ का थ्री हंड्रेड हमको पे करना है, तो यहाँ पास हमको टू मंथ का इंटरेस्ट टोटल पेड करना है, तो टू मंथ का कितना हो रहा है ये हमको कैलकुलेशन करना है, ठीक है। तो जैसे हम यहाँ पास, यहाँ देखिए ऑप्शन आ गया, यहाँ पर सिलेक्ट हो चुका है अमाउंट की जगह, तो यहीं पास रहते हुए हमको ऑल्ट सी करना है, कीबोर्ड से ऑल्ट सी करेंगे तो यहाँ देखिए calculator आ गया। अब जो भी अगर आपको यहाँ कैलकुलेशन करके आपको रिजल्ट दिखाना हो वो आप कर सकते हैं। तो जैसे मान के चले हमको वन मंथ का थ्री हंड्रेड इंटरेस्ट पे करना है और टोटल हमको यहाँ पास टू मंथ का यहाँ पास रिजल्ट दिखाना है, तो जैसे हम यहाँ पास थ्री हंड्रेड इंटू टू कर दिए, ठीक है। तो यहाँ पास देखिए सिक्स हंड्रेड आया दो मंथ का, तो यहाँ देखिए यहाँ पास दो मंथ का डायरेक्ट यहाँ पास अमाउंट आ चुका, हमको टाइप करने की जरूरत नहीं पड़ा, ठीक है। एंटर करेंगे और यहाँ जो भी करना होगा, जैसे हमको कैश करना है तो जस्ट हम यहाँ पास कैश कर दिए, ठीक है। एंटर करेंगे। अब यहाँ नरेशन आप डाल सकते हैं जो भी आप यहाँ पास काम कर रहे हैं। तो जैसे हम यहाँ पर कुछ नरेशंस डाल देते हैं, तो जैसे being interest pay in cash, ये हम डाल दिए और जस्ट एंटर करते हुए जस्ट यहाँ पास एक्सेप्ट कर सकते हैं, ठीक है। उसी तरह एक बार और इसको देख लेते हैं, जैसा हम यहाँ पास एंटर कर लेते हैं और जैसे हमको रूम रेंट पेड करना है, तो सबसे पहले हम यहाँ रूम रेंट का लेजर बना लेते हैं। रूम रेंट का लेजर यहाँ पास हमारे पास नहीं बना है, तो रूम रेंट का लेजर बना लेते हैं। तो ऑल्ट सी करते हैं और यहाँ जैसे रूम रेंट, और इसको डालेंगे हम किसमें, इनडायरेक्ट एक्सपेंस, क्योंकि हमको रूम रूम रेंट पेड करना है, ठीक है। और एंटर करते हुए जस्ट इसको हम करेंगे एक्सेप्ट। अब जैसे हमको यहाँ पर जो रूम रेंट पेड करना है, दो मंथ का इकट्ठा पेड करना है, ठीक है। तो जैसे मान के चलिए एक मंथ का हमारा पच्चीस सौ है, ठीक है, और यहाँ पर हमको दो मंथ का करना है। अब दो मंथ का हमको कैलकुलेशन करना है कि कितना हो रहा है, ठीक है। तो डायरेक्ट हम यहीं से calculator ओपन कर सकते हैं, इसके लिए ऑल्ट सी करना है। अब एक मंथ का पच्चीस सौ हो रहा है तो हम यहाँ पच्चीस सौ कर दिए, फिर इंटू करेंगे टू, एंटर करेंगे तो फाइव थाउजेंड यहाँ पास हुआ। तो देखिए फाइव थाउजेंड डायरेक्ट यहाँ कैलकुलेशन होके आ चुका, हमको टाइप करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। एंटर करेंगे और यहाँ कैश, कैश से अपना जो भी एक्सेप्ट करना होगा।
कैश करते हुए हम यहाँ पर एक्सेप्ट करेंगे, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया, रूम रेंट पेड हो गया, जिसमें हम यहाँ पर कैलकुलेशन calculator के द्वारा करके वहाँ अमाउंट को फिलअप कर दिए, ठीक है। अब इसके अलावा calculator का और भी हम आ, काम कर सकते हैं। वापस हम calculator को सिलेक्ट करेंगे कंट्रोल एन करते हुए, ठीक है। तो calculator फिर से सिलेक्ट हो गया। अब मान के चले यहीं से आपको रिपोर्ट चेक करना हो, जैसे हमको बैंक का रिपोर्ट चेक करना हो या स्टॉक का रिपोर्ट चेक करना हो या क्लोजिंग स्टॉक चेक करना हो, ठीक है, या फिर आपको प्रॉफिट एंड लॉस चेक करना हो और भी कुछ रिपोर्ट चेक करना हो, तो जस्ट आप यहीं calculator से ही चेक कर सकते हैं, ठीक है। जैसे मान के चलो हमको चेक करना है कि बैंक में हमारा टोटल कितना बैलेंस है, तो जस्ट आपको यहाँ पर बैंक का नेम टाइप करना होगा, ठीक है, जो भी आप बैंक के नाम से लेजर बनाए होंगे। तो हम यहाँ पर कोई बैंक नाम से लेजर नहीं बनाए हैं, केवल बैंक का नाम टाइप किया। तो जैसे हम यहाँ पर लिख लेते हैं बैंक, एंटर करेंगे तो देखिए यहाँ पर शो करा बैंक लिखे और यहाँ पर शो करा कि closing balance of ledger bank from एक अप्रैल से एक अगस्त तक का यहाँ पर देखिए टेन थाउजेंड यहाँ पर शो कर रहा है, ठीक है। उसी तरह जैसे हमको क्लोजिंग स्टॉक देखना है तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं क्लोजिंग स्टॉक, एंटर करेंगे तो देखिए यहाँ पास जो भी हमारा क्लोजिंग स्टॉक है यहाँ पास देखिए शो कर रहा है, ठीक है। हमको एक बार कंफर्म करना है तो कंफर्म भी कर सकते हैं। तो वापस हम यहाँ आते हैं वाउचर में, क्लिक करेंगे और यहाँ गो टू में जाते हैं, कंट्रोल जी जिसका शॉर्टकट है स्टॉक, ठीक है, स्टॉक समरी एंटर करेंगे तो देखिए यहाँ पास हमारे पास क्या fifty three thousand eight hundred seventy nine, यहाँ भी देखिए सेम दिखा रहा है, ठीक है, सेम हमारे पास रिपोर्ट शो कर दिया। वापस हमको calculator में जाना है तो कंट्रोल एन करेंगे तो वापस हम calculator में आ गए, ठीक है। उसी तरह जैसा हमको यहाँ पास कैश बैलेंस देखना है तो जस्ट हम यहाँ पर लिख लेते हैं कैश, एंटर करेंगे तो जो भी कैश बैलेंस होगा यहाँ पर देखिए हमारे पास बता रहा है कि closing balance ledger cash from एक अप्रैल 2024 से एक अगस्त 2024 तक कैश हमारे पास इतना है, ठीक है। उसी तरह फिर जैसे कुछ और रिपोर्ट भी हम यहाँ पास देख सकते हैं, जैसे हमको यहाँ पास किसी स्टॉक का हमको डिटेल देखना होगा, जैसे हमको बुक देखना है, ठीक है, तो केवल हम यहाँ पास बुक टाइप करेंगे, एंटर करेंगे तो देखिए यहाँ पास बुक बता रहा है कि closing balance of stock item book from एक अप्रैल से एक अगस्त तक का दस पीस हमारे पास है, तो यहाँ पे देखिए शो कर रहा है, ठीक है। या फिर किसी और जैसा हम यहाँ पास टाइप कर लेते हैं पेन, पेन करके एंटर किया तो जो भी पेन हमारे पास स्टॉक बचा हुआ है यहाँ पास शो कर रहा है, ठीक है। यहाँ पास एक चीज हमको ध्यान देना है कि स्पेलिंग हमको सही रखना है। अगर किसी लेजर का या किसी भी स्टॉक का स्पेलिंग मिस्टेक करते हैं तो रिपोर्ट सही नहीं शो करेगा। जैसे मान चलिए बुक का हमको फिर से चेक करना है तो स्पेलिंग जैसा हम यहाँ पास मिस्टेक कर लेते हैं, ठीक है, और जस्ट एंटर करेंगे तो देखिए यहाँ पास मैसेज यहाँ could not understand word और यहाँ पास स्पेलिंग हमारा दिखा दिया। अब यहाँ पास स्पेलिंग हम सही लिख के और फिर से हम जस्ट एंटर करेंगे तो देखिए यहाँ पास बुक का रिपोर्ट यहाँ पास ये शो कर दिया, ठीक है।
तो ये हमें यहाँ पास calculator के द्वारा कैलकुलेशन करने के साथ साथ हम जस्ट अपने ledger, bank, profit and loss item का भी डिटेल यहाँ पास पूरा देख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पास जो भी हम calculator में काम करते हैं, ठीक है, इसको इस ऊपर नीचे स्क्रॉल करके भी हम देख सकते हैं। माउस से जस्ट आप स्क्रॉल करके देखें, यहाँ पास first, second, third, four, five इस तरह से नंबर आ जाता है। इस तरह से आप ऊपर नीचे स्क्रॉल करके माउस से देख सकते हैं कि आप, आप क्या किए यहाँ पास किए हैं, पूरा इसका हिस्ट्री देख सकते हैं, ठीक है। अब अगर इसकी हिस्ट्री को अगर आपको डिलीट करना होगा तो ये डिलीट नहीं होगा, ठीक है, इसमें डिलीट करने का कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है। लेकिन फिर भी इसकी हिस्ट्री को अगर आपको हटाना पड़ेगा तो tally हमको क्या करना होगा, क्लोज करना होगा, तब ये हट जाएगा। जैसे हम यहाँ पर tally देखिए क्लोज कर लेते हैं, जैसे वापस हम वाउचर में जाते हैं, ठीक है, वाउचर में आ गए। अब जैसे tally हम यहाँ पर क्लोज कर लेते हैं, हमारा जो कंपनी है क्या, दिनेश लिमिटेड कंपनी है, ठीक है, इसको क्लोज कर दिए और फिर से हम यहाँ पर tally ओपन करते हैं। तो देखिए फिर से tally ओपन करते हैं और calculator चेक करेंगे कि शो करा है कि नहीं शो करा है हिस्ट्री हमारा। तो ये देखिए हमारे पास इसमें कंटिन्यू एजुकेशन मोड। अब देखिए यहाँ पास दिनेश लिमिटेड कंपनी हमारा था, ये खुल गया है। जस्ट वाउचर में जाते हैं। अब यहाँ पास देखिए हमारे पास calculator शो नहीं कर रहा, तो वापस कंट्रोल एन करते हैं। तो अब देखिए यहाँ पास कोई हिस्ट्री शो नहीं कर रहा है जो भी हम कैलकुलेशन किए थे, ठीक है। तो इस तरीके से आप calculator में जो भी आप कैलकुलेशन करते हैं और जो भी आपका हिस्ट्री रहता है उस हिस्ट्री को आप जस्ट यहाँ से रिमूव या डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप tally Prime में calculator ऑप्शन का यूज कर सकते हैं, जिसके द्वारा आप कैलकुलेशन करने के साथ साथ जस्ट आप अपने बैंक, स्टॉक और बाकी चीज का भी रिपोर्ट आप चेक कर सकते हैं। तो I hope वीडियो को समझ में आ गया। अगर अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.